लेकिन आज इस स्टेज पे खड़े हो कि मैं दोबारा छूट नहीं बोल सकती हूँ पापा का नाम है ब्रिच भूशन धानुशाली इजट मिट्टी में न मिल जाए तो मुझे कुछ नागुस्तो बोलना ही पड़ेगा पूरे के पूरे सेमिनार के सामने पूरे के पूरे होल के सामने इसलिए जब श्रिष्टी जो है देखती है कि उसके पापा आ रहे है तीर्थ पापा आ रहे है तो उसके बाद वो बोलती है अपने मूँ से की लूतन ने अपने पिताजी को स्टेज पे बुलाया लेकिन इनका नाम ही गलत लिया श्रिष्टी मुखर जी कौन असली है कौन नकली है ये तो फ्यूचर में डिसाइड होई चाहेगा जनक ने ओर्डियंस को भी ये बदाया कि उसके पापन नहीं चाहते थे कि कुल भोशन की इजद गिरे इसलिए जो है वो अब तक आ नहीं रहे थे थेंक्यू